तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो renegade immortal के नेक्स्ट नोवेल के एपिसोड नंबर 364 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देखा कि कैसे वहाँ पर जुआन लुओ उस लेडी को अपने पास ले जाने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन वहाँ पे दिखाया जाता है कि जो लाइट से वो उसको वापस अपने तरफ खींच रहे हो तो डिसिपिटेट हो जाती है। सॉन्ग जी वहाँ से आगे बढ़ ही नहीं पाती। हमें पता चलता है कि वो असल में purple print ancestor soul lock होती है, जो कि असल में वो एक सोल लॉक के जैसी होती है। इसे देखकर एंसेस्टर एम्परर स्माइल करने लगता है, वह युवान वो की तरफ देखने लगता है। वो कहता है कि ये मेरी एम्प्रेस है, कोई भी इसको नहीं ले जा सकता है। मैंने ऑलरेडी इसके बॉडी में सोल लॉक को लगा रखा है, जो कि एक एंशिएंट एंसेस्टर की रैलिक है। अगर यहाँ पे मैं मरता हूँ तो वो भी मारी जाएगी। अगर यहाँ पे एक ही टॉट में उसे मार सकता हूँ और वो मुझसे हंड्रेड फीट से ज़्यादा दूर तक नहीं जा सकती है, जब तक कि मेरे ऊपर के लॉक को ब्रेक ना किया जाए। यहाँ पे कोई भी आसान नहीं है जो कि इसको मुझसे जुदा कर सके। और वो उससे कहने लगता है, मतलब वाली से कहने लगता है कि अगर इसकी ज़िंदगी और मौत का सवाल देखा जाए तो यहाँ पे ये मेरे हाथों में है। वानी तुम्हारी इतनी अभी तक हिम्मत है कि तुम मुझे मार पाओगे, अगर मैं मरा तो तुम्हारी वाइफ भी, मतलब ये भी मारी जाएगी। वो उसकी तरफ देख कर हंसने हुए कहता कि वानी आखिरकार तुम नील क्यों नहीं कर रहे, झुको मेरे सामने झुको, आखिरकार तुम खड़े क्यों हो। मतलब कि वहाँ पे वो बहुत ही कह सकते हो कि भावनाओं में बहकर वानी को पचकाने मतलब बहकाने मतलब उसको गुस्सा दिलाने की कोशिश करने लगता है। यहाँ पे वो ये भी कहता है कि सिर्फ ग्रैंड एम्परर गुडाओ ही इस स्पेल को रिमूव कर सकता है। ये देखकर वानी पूरी तरीके से चुप हो जाता है। जिसके बाद जुआन वो एंसर एम्परर की तरफ देखकर कहता है ये डाओ तुम एंसर डाओ के गार्डियन हो और मैं यहाँ पे कहना चाहूंगी जल्दी से उसके ऊपर से सोल रेस्ट्रिक्शन को हटाओ ताकि वानी अपनी वुमेन को ले जा सके, वरना मैं यहाँ पे जिसके बाद मैं अपने खुद जाकर ग्रैंड एम्परर गुडाओ से स्पेल को हटाने को कहूंगा। तो ओल्ड मैन जो कि उसका फादर होता है जो कहता है कि इंपीरियल सन ये वुमेन वर्थ it नहीं, इसे जाने दो। लेकिन हमें दिखाया जाता है एंशिएंट डाओ एम्परर को जो कहता है कि नहीं मैं इसको नहीं जाने दूंगा। अब यहाँ पे वो बिल्कुल ही मना ही कर देता है। सब लोग उसको समझाने की कोशिश करने लगते हैं लेकिन फिर भी कोई नहीं मानता। जिसके बाद हमें वालिन को दिखाया जाता है जो उसे कहता है कि अगर मैं नील डाउन हूँ मतलब मैं अपने घुटनों पे झुकूँ तो क्या क्या तुम मुझे उसे जाने दोगे। मतलब कह सकते हो कि वह अभी तक किसी के सामने नहीं झुका, कह सकते हो कि कितने भी पावरफुल आ जाए बंदे वो किसी के सामने झुकने को रेडी नहीं था, लेकिन वो अपनी वाइफ की बॉडी अपने सोल्स को पाने के लिए वो अभी झुकने को तैयार हो जाता है और कहता कि क्या मैं अभी झुकूंगा तो क्या तुम मुझे अपनी वाइफ के सोल को ले जाने दोगे। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है एम्परर को जो स्माइल करने लगता है, वो बहुत ही डार्क तरीके से स्माइल करते हुए कहता है कि तुम तो मेरे सामने झुकना नहीं चाहते थे, बहुत एरोगेंट बन रहे थे ना, आखिरकार आप क्या है।
तो मेरे सामने क्यों झुक रहे हो, आखिर कम तुम क्या करो, अगर तुम मेरे सामने भीख मांगो तो मैं हो सकता हूँ कि ये वुमेन तुम्हें गिफ्ट में दे सकूँ। यहाँ पे हमें दिखाया जाता हुआ उनको जो कहता है कि मैं मैं यहाँ पे इन संडाओ को अपनी पूरी ज़िंदगी भर गार्ड करने को तैयार हूँ, मैं यहाँ पे नील करूँगा, मैं किसी को मारूंगा नहीं, मुझे बस उसके सोल के फ्रैगमेंट को लेना, मुझे मुझे वापस कर दो। और वो वहाँ पे आंसू से बहने लगता है और दिखाया जाता है एम्पायर का जो कि हंसने लगता है जोर से उसे, मतलब कि वो वहाँ के वीक स्टेट को देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही थी और उसे लग रहा था और क्या था कि इसे दे दूँ, और वो मूड को एंजॉय करने लगता है। वान की बॉडी पूरी तरह से कांपने लगती है, उसकी किलिंग इंटेंट भी वो ख़त्म हो चुकी थी, फिर से इरप्ट होने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो अपनी वान के अपने वान के सोल के लिए ऐसा करने को तैयार हो चुका होता है। अपने पावर्स को भी सप्रेस कर रखा था और उसने अपने पावर्स को इसलिए सप्रेस कर रखा था क्योंकि उसके टीचर यहाँ पे आ चुके थे, वरना वांग यार जिस तरीके का बंदा है ना वो अभी तक एम्प्रेस को ख़त्म कर चुका होता, जितने भी रास्ते में बंदे आ रहे थे सबको मार चुका होता। अगर यहाँ पे उसके टीचर की इज्जत पे बात ना आई होती क्योंकि वो भी यहीं के पार्ट थे। और वहाँ पे हमें दिखाया जाता है वालिंग को जो कहता है कि मैं तुम्हें बाकी सारी चीज़ें दे सकता हूँ ताकि मैं अपने वाइफ के सोल को ले जा सकूँ, जिसको देखकर वो कहता है कि चलो बताओ तुम्हारे पास क्या चीज़ है जिसको कि तुम ट्रेड करना चाहते हो। अब यहाँ पे दिखाया जाता है वालिंग को जो कि अपने पास से सेलेस्टो एम्प्रेस के सोल को निकालते हुए देता है, जिसको देखते ही सारे बंदे होते हैं सभी लोग हैरान हो जाते हैं, किसी को विश्वास नहीं होता कि इस वालिंग के पास सेलेस्टो एम्प्रेस की सोल मौजूद है। बाकी जितने भी क्लास के बंदे होते हैं किसी को विश्वास नहीं होता, यहाँ तक कि जीवान अभी इस सोल को देखकर शौक हो जाता है क्योंकि यहाँ पे वाली ने किसी नॉर्मल बंदे को नहीं बल्कि एक ग्रैंड एम्परर मोस्ट पावरफुल कह सकते हो लिस्ट में ग्रैंड एम्परर के सोल को अपने पास रखा है। लेकिन यहाँ पे एंसेंट एम्परर यहाँ पे दिल धड़कने बढ़ गई है, लेकिन वो फिर भी कहता है काफ़ी नहीं है। जिसके बाद वाली वहाँ पे उसी एंसेस्टर स्कल्स को भी निकालता है जिसके पास कोई भी आंख और ईयर्स नहीं मौजूद होती हैं, जिसको देखते हैं वो कहता है कि क्या मैं इसको जोड़ दूँ तो ये काफ़ी रहेगा, जिसको देखते ही साले बंदे एम्परर्स की तो मानो हालत ख़राब हो जाती है और वो जान जाता है कि सेलेस्टर एंचेस्टर है और वो क्या था कि क्या ये तो सेलेस्टर एंचेस्टर, यहाँ तक कि इसके फादर जीवान और बाकी सारे बंदे पूरी तरह से हैरान हो जाते कि इस बंदे के पास आखिरकार ये क्या कर रही है, आखिरकार इसके पास सेलेस्टर की एंचेस्टर की हेड कैसे मौजूद हो सकती है। लेकिन हमें दिखाया जाता है वो बंदे को जहाँ पे फादर उसके कहते कि ये काफ़ी है, काफ़ी है, तुम इसको ले लो, इसको ले लो, ये काफ़ी है, हम सेलेस्टर एम्प्रेस की सोल और सेलेस्टर एम्प्रेस की हेड काफ़ी है हमारे पूरे के पूरे एंशिएंट क्लैंस को आगे बढ़ाने के लिए। इस वुमेन्स को ना इसको फादर एम्पायर को समझाने लगते हैं कि जल्दी से रिस्ट्रिक्शन हटा दो, लेकिन यार एम्पायर कितना ही लालची हो जाता है, वो कहता है ये काफ़ी नहीं, जिसको देखकर तो यार वो उसके फादर भी गुस्सा हो जाते कि बच्चे यार तुम मान जाना यार, क्यों एक वुमेन के लिए इतना ज़्यादा कर रहा है। कहते हैं ना कि आबादी के पीछे भी एक वुमेन का हाथ होता है, लेकिन एक इंसान की एक पूरे के पूरे क्लैंस के बर्बादी के पीछे भी एक वुमेन का ही हाथ होता है। ऐसा ही सेम टू सेम यहाँ पे हो रहा होता है। यहाँ तक कि जूलू भी इससे कहता है कि तुम काफ़ी दूर जा चुके हैं और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है अभी एम्पायर को जो कि अपने घमंड में चूर हो चुका था, उसे लग रहा था कि एम्पायर गूडा उसे बचा लेंगे। वो जूलुआ से भी कहता है कि तुम यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते, तुम मुझे हर्ट नहीं कर सकते, क्या तुम्हें ग्रैंड एम्पायर गूडा के डर से, एंगर से डर नहीं लगता? और यहाँ पे वो सारी चीज़ें देखने लगता है, मतलब कि उससे अपने कुछ ज़्यादा ही घमंड हो चुका होता है। जूलू यहाँ पे सारी चीज़ें देख रहा होता है और यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो उसको और भी भड़काने लगता है और जुलुआ को दिखाया जाता है कि वो भी सैड हो जाता है और कंफ्यूज हो जाता है। जिसके बाद हमें जुआन वो को दिखाया जाता है जो कहता है कि मैंने एंशिएंट डाओ को अभी तक गार्ड कर रखा है, मुझे किसी चीज़ का रिग्रेट नहीं है, मेरे पास एक ही डिस्पर्स है और मैं इसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। लेकिन वो अपने टीचर की तरफ देखते हुए क्या था टीचर, और यहाँ पे दिखाया जाता कि वो स्माइल उसको पास करने लगता है और कहता है टीचर आप एंशिएंट डाओ को अपनी पूरी ज़िंदगी प्रोटेक्ट करते आए हो, डिस्पल आपके इस डिसीजन के वर्दी लायक नहीं है। अब ये देखकर यहाँ पे दिखाया जाता है कि वालिन झुक जाता है और जुआन लुओ की भी आंखों में सैडनेस आ जाती है क्योंकि वालिन कुछ ऐसा ही करने वाला है। जिसके बाद क्या आता है टीचर आपने जो किया है बहुत ज़्यादा है, यह आपका हमेशा ज़िंदगी भर एहसान रहेगा। जिसके बाद वान खड़ा होता है और कहता है कि ये डिस्पल आपको कभी भी नहीं भूलेगा। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि वो यहाँ पे अपने टीचर की वजह से सारी चीज़ें कर रहा था, एंड्योर कर रहा था। यहाँ पे एम्परर वो तो हंसे जा रहा था, मानो यहाँ पे वो एम्परर wang lin का मजाक उड़ा रहा था कि देख बच्चे तू कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन ये उसकी सबसे बड़ी भूल होती है। दिखाया जाता है wang lin को जो कि फिर से अपने टीचर की तरह देखने लगता है और कहता है wang lin, मैं wang lin, मैंने बचपन से कल्टीवेट किया, मैंने कई सारे काउंटलेस स्लाउटर किए, मैंने अपने डिवोर्सियस और सिनिस्टर्स में भी पार्टिसिपेट किए, मैं अकेला बंदा रहा, मेरी वाइफ मार जा चुकी, मैं बेटा रीइंकार्नेशन में फंस चुका है, मैं सी टू के बारे में नहीं पता, किंग सुके वो तो हमेशा खो चुकी है, मैं हमेशा से सफ़र करते आया हूँ और मैं यहाँ पे अपने टीचर को भी सफ़र करते हुए नहीं देखना चाहता। और दिखाया जाता है यहाँ पे वान उनके सामने झुकता और दिखाया जाता है कि उसी वक्त वो वहाँ बिना किसी हेजिटेशन के खुद को मारने लगता और दिखाया जाता है उसी वक्त वहाँ पे वान अपने आप को ख़त्म कर देता है, मतलब कि वो मारा जाता है। और यहाँ के जितने भी बंदे होते हैं सभी लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि वानी ने यहाँ पे अपने आप को खुद को मार दिया होता है, अपने सर को पटक देता है, उसकी सर में स्कल होती है वो क्रैक हो जाती है, उसकी जो डिस्ट्रक्टिव ओरा होती है सभी बर्बाद हो जाती है। कहते हैं कि यहाँ पे उसने अपने आप को फिर से डिस्ट्रॉय कर दिया होता है। अभी के फिलहाल वो दूसरी दफ़ा था जब वो अपनी टीचर के सामने नोट डाउन कर रहा होता। जितने भी एम्पायर होते हैं वो कहते हैं कि क्या ये मारा जा चुका है, लेकिन दिखाया जाता है कि वहाँ पे वहाँ अपने आप को मार दिया होता, मतलब क्या सकते हो लिटरली अपने आप को मार दिया होता अपने टीचर के सामने। लेकिन उसके तुरंत बाद ही यहाँ पे दिखाया जाता है कि फिर से वहाँ पे एनर्जी गैदर होने लगती है और फिर से एक नया wang lin बन जाता है। मतलब कह सकते हो कि wang lin ने अपने आप को मारकर फिर से पुनर्जीवन कर लिया होता है उसी के सामने, और यहाँ पे wang lin एक नई जन्म लेती है।
और पता चलता है कि असल में wang lin रिजर्वेक्ट किया था और रिजर्वेक्ट अभी ऐसा wang lin इसलिए किया होता क्योंकि अगर wang lin एक बार मारा गया तो यहाँ पे उसके जो टीचर के साथ जो रिलेशन है जुआन लुओ के साथ वो ख़त्म हो जाएगी और यहाँ पे वो अपने टीचर्स को भी बीच में नहीं लाना चाहता था। अभी तक वो रुका हुआ था ही अपने टीचर के ही वजह से। अगर यहाँ पे टीचर ना आते तो कब का एम्पायर को मार चुका होता है और जबकि वो फिर से रिजर्वेक्ट हो गया था तो यहाँ पे उसके टीचर के साथ कोई भी पोजीशन नहीं था, मतलब कोई भी कह सकते हो रिलेशन नहीं था, जिसकी वजह से वो इन सबको खुले आम मार सकता है। मारने के बाद भी टीचर पे कोई भी दोष नहीं पड़ेगा। यहाँ पे वानी को दिखाया जाता है जो कि अपने कल्टीवेशन को सरपास करने लगता है, अपनी पूरी जोर लगा के कहता है ये डाव, अब ये डाव एम्पायर का ही नाम होता है। उसकी अंदर से जितनी भी किलिंग इंटेंट होती बिना किसी रिजर्वेशन के ही रिलीज होने लगती। क्या सकते हो कि अभी तक का सबसे पावरफुल wang lin बन चुका होता है। इसको देखकर तो एंशिएंट ऑफ एम्पायर्स की तो मानो रूहें काट जाती है। वो सारे थाउजेंड बंदों से कहता जा उसे मार दो और जल्दी उसे मार कर मेरे पास ला। लेकिन wang lin को दिखाया जाता है जो कहता जो भी मेरे सामने आएगा वो मारा जाएगा। और इस वक्त wang lin मजाक नहीं कर रहा, उन सबके सोल को बचा कर रखने वाला नहीं बल्कि सच में मार देने वाला है। हर चीज के साथ थर्टी सिक्स फ्रेंड्स उसके पास जाने लगते हैं, लेकिन wang lin अपने एक्सट्रीम फायर डाउ से उन सब पर अटैक करता है और साथ में एटीन किंग्स भी आकर वाइन पर अटैक करने लगते हैं। और कह सकते हो यहाँ पे सिर्फ माहौल होता है फाइट का ही और यहाँ पे ऐसे ही सीन चलने लगता है। साथ में हमें जवान लोगों को दिखाया जाता है जो उदास होते हुए कहते हैं कि मैंने ये क्या कर दिया, ये काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। और साथ में वाइन सबको मारते हुए आगे बढ़ने लगता है। जितने भी थाउजेंड कल्टीवेटर होते हैं वो उन सब में से मोस्टली को मार दिए होता है। वाइन आगे की तरफ बढ़ने लगता है। कह सकते हो उसकी जो पावर से वो चारों तरफ इरप्ट हो रही होती है। और हमें टेम्पल के बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो बाहर के लोग देख रहे होते वो मानो डर से कांप रहे थे, कोई भी अंदर जाकर वहाँ पे इंटरफेयर करने की कोशिश नहीं कर रहा होता है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है एम्पायर को, जहाँ पे वो कहता है कि वार्निंग अगर मैं मरा तो तुम्हारी वुमेन भी मारी जाएगी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की, मेरे पास ग्रैंड एम्पायर गुडाओ की प्रोटेक्शन है, कोई भी मुझे नहीं मार सकता इस दुनिया में, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास गुडाओ है। लेकिन वार्निंग उसकी बातों को इग्नोर करते हुए सोंगजी की तरफ देखने लगता है और सोंगजी भी वार्निंग की तरफ देख रहा होता है। यहाँ पे ये सारी चीज़ें चल रहा था कि तभी वहाँ पे एक शैडो लाइक अपीयर हो जाता है, लेकिन वार्निंग उसकी तरफ ध्यान नहीं देता, मानो उसके लिए अभी से सोंगजी ही वहाँ पे मौजूद हो। और साथ में डजन्स ऑफ फिगर्स फिर से आके वार्निंग पर अटैक कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे उन सबको मार देता है। और साथ में हमें दिखाया जाता है वहाँ पे वन सोंगजी को, जो कि यहाँ पे याद करने की कोशिश करने लगते कि ये कौन है, आखिरकार ये कौन है, मैं कौन हूँ और ये आंट चैंग और सिस्टर डोंग ही कौन है। उसकी मानो अभी भी सर में दर्द हो रहा है। वान भी उसकी तरफ देखने लगता है, सबको मारने लगता है। जिसके बाद वान उसके पास जाता है और कहता है डरो मत, मैं नहीं जानता कि आंट चैंग और यहाँ पे सिस्टर डोंग कौन है, लेकिन मैं जानता हूँ कि तुम तुम मेरी ली मुआन हो। अब देखो ली मुआन और और जूनियर मतलब वन एयर वो दोनों एक ही हैं। आप लोग पिछले अगर देखो होंगे वीडियो, मतलब नॉवेल्स की वीडियो देखते हो या फिर donghua देखे होंगे तो आपको पता ही होगा कि ली मुआन और साथ में वन एयर वो दोनों एक ही है, कह सकते हो कि निकनेम है। इसी के साथ दिखाया जाता है कि जैसे ही उसके सामने ली मुआन आता है उसे कुछ याद आने लगता है, लेकिन फिर भी उसे याद नहीं आ रहा, उसके मन में, उसके दिल में, उसके दिमाग में दर्द होने लगता है। वो याद करने की कोशिश करने लगती है, लेकिन उसके ऊपर सील लगी हुई थी जिसके कारण उस सील से नहीं पता लगा पा रही थी, जिसके को देखकर वहाँ पे वानी आगे की तरफ बढ़ता है और अपने राइट हैंड को ऊपर उठाता है और उसके सर के ऊपर अपने ब्लड को डालता है, सोल ब्लड को उसके अंदर इंसर्ट करता है और दिखाया जाता है जैसे ही उसके अंदर सोल ब्लड जाती है वहाँ पे एक फाइन लाइन बनी हुई थी जो कि सील लगी हुई थी, उस सील को wang lin का ब्लड सोल ब्लड तोड़ देता है और दिखाया जाता है वो कट के आधा हो जाता है और जैसे ही वहाँ पे कटता है एम्पायर के मुंह से भी खून निकलने लगता है, क्योंकि यहाँ पे जो सील लगी हुई थी वो सील को wang lin ने हटा दिया होता है, जिसको देखकर वहाँ तक को वो भी हैरान हो जाता है और क्या था ये ये नामुमकिन है, ये पर्पल प्लेट एंचेस्टर सोल है, इसे इस तरह काटा नहीं जा सकता है, इसे ग्रैंड एम्पायर गुडाओ ने लगाया था, सिर्फ वही उठा सकते हैं, तुम आखिरकार ऐसे कैसे कर सकते हो। लेकिन wang lin किसी की तरफ नहीं देखता है और wang lin उसके गले से लगाते हुए कहता है कि डरो मत, मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा और जो भी तुम्हें मारने की कोशिश करेंगे मैं उन सबको मार दूंगा। अब जैसे ही ये बात मतलब जो कि तुम्हें मारने की कोशिश करें मैं सबको मार दूंगा, यहाँ पे जैसे से उसके कानों में पड़ती है उसे याद आने लगता है कुछ कुछ, क्योंकि वहाँ पे उसको सिर्फ एक ही लाइन याद थी कि कैसे एक बंदा उसे केव वर्ल्ड में बचाने की कोशिश कर रहा था। उसके आखिरी अल्फाज ये होते कि जो भी तुम्हें मारने की कोशिश करेगा सबको मार दूंगा। और उसे यहाँ पे याद आने लगता है, धीरे धीरे उसको याद आने लगता है, उसे धीरे धीरे सारी चीज़ याद आने लगता है, उसे सी ऑफ डेविल्स याद आने लगता है, वो केव याद आने लगता है जिसमें उसके आखिरी पल गुजरे होते हैं, उसे सारे बंदे याद आने लगते हैं कि कैसे वहाँ पे होते हुए फिर से कहता है कि चिंता मत करो, यहाँ पे डरो मत, जो भी तुम्हें मारने की कोशिश करेगा मैं सबको मार दूंगा। और सभी दिखाया जाता है वुमेन को जो कि इतने देर से कुछ नहीं बोली होती और उसके मुंह से आवाज़ निकलती है वा, वा, wang lin, और दिखाया जाता है इसके कारण wang lin एक्साइटेड हो जाता है, वो अपने वुमेन को हक करने लगता है, जिस नज़ारे को देखकर तो वहाँ पे एम्पायर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, ऐसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी आने लगता है, जिसके साथ हमें दिखाया जाता है एम्पायर को जो कहता है कि मैं एंशिएंट एम्पायर हूँ, मेरे पास ग्रैंड एम्पायर की प्रोटेक्शन है, तो मुझे मार नहीं सकता। उसे डर था कि यहाँ पर वान उसे भी मार देगा और दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो काफ़ी डरा हुआ था, जिसके साथ हमें वान को दिखाया जाता है जो उसको गले लगाए हुए था और वो वहाँ पे अपनी इंटेंट रिलीज करता है, किलिंग इंटेंट, जिसको देखकर एंशिएंट एम्पायर चीख मारता है कि ग्रैंड एम्पायर गुडाओ मुझे बचा लो। तो इसी के साथ हमारा ये एपिसोड खत्म होता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, देखते हैं कि क्या वान वहाँ पे एम्पायर को मार पाता है या फिर नहीं, और क्या वहाँ पे गुडाओ आने वाला है या फिर नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।